तो दोस्तों ये है क्विकर के ओट्स और ये है पतंजलि के ओट्स। तो आज इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ कि अगर आपका जो लाइफस्टाइल है वो फिट लाइफस्टाइल आप में आप जीते हैं, आप वॉक पे जाते हैं या जिम जाते हैं या रनिंग पे करते हैं, तो आपके लिए जो कौन से ओट्स जो है वो बेस्ट रहेंगे। क्योंकि आपको पता है कि जो फिट लाइफस्टाइल वाले लोग होते हैं उनको जो है मील के अंदर जो वो खाना खाते हैं उसके अंदर उनको Protein जो है वो हाई चाहिए होता है और जो Carbs हैं वो कम चाहिए होते हैं। क्योंकि Protein अगर आप ज़्यादा रखेंगे, कार्ब आप कम रखेंगे तो आपकी बॉडी जो है वो शेप में रहेगी, तो काफ़ी मैटर करता है। तो इसका जो प्राइस है वो भी मैं आपको बताऊंगा, इसके न्यूट्रिशन लेवल जो है वो भी हम जो है वो कंपेयर करेंगे कि किसका जो न्यूट्रिशन है वो ज़्यादा है, किसका कम है, तो कौन से ओट्स आपके लिए बेस्ट रहेंगे। तो ये Quaker oats है, ये काफ़ी ओल्ड है मार्केट में, आपको पता ही है Quaker oats. और इसका जो प्राइस है वो है seventy seven rupees for four hundred grams. और इसका जो प्राइस है पतंजलि के ओट्स का, ये जो आप पैक देख रहे हैं ये पाँच सौ एम एल ओ सॉरी पाँच सौ ग्राम का पैक है, यानी कि half K G and four hundred grams. तो इसका जो प्राइस है वो नाइन्टी रुपीज़ और इसका जो प्राइस था वो था seventy seven rupees for four hundred grams और इसका जो प्राइस है वो नाइन्टी रुपीज़ है फॉर फाइव हंड्रेड ग्राम्स। तो अगर आप ये वाले ओट्स खा रहे हैं क्विकर के ओट्स, तो आपको मैं बता दूं कि इसके जो न्यूट्रिशनल जो लेवल है वो कम है और इसके जो patanjali oats है जो उसके जो न्यूट्रिशन लेवल है वो ज़्यादा है। तो दोस्तों जो लोग रनिंग करते हैं और जो लोग फिट लाइफस्टाइल में जीते हैं, यानी कि जो जिम जाते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, रनिंग करते हैं, जो अपनी मेंटेन रखते हैं अपनी फिज़िक को और फिट लाइफस्टाइल में जीते हैं, तो आपको पता ही होगा कि फिट लाइफस्टाइल में जो Protein और Carbs का जो रोल होता है वह कितना इंपॉर्टेंट होता है हमारी बॉडी फैट को मेंटेन रखने के लिए और हमारी जो मसल है उसको मेंटेन रखने के लिए। तो अगर आप क्विकर के ओट्स खा रहे हैं तो मैं आपको बता दूं इसके जो न्यूट्रिशन लेवल है वो काफ़ी कम है एज़ कंपेयर टू पतंजलि के ओट्स से। इसमें जो है Protein भी कम है और इसमें जो Carbs है वो हाई है। इसमें जो Protein है वो ज़्यादा है और इसमें जो Carbs है वो कम है। तो आपको पता है, है कि ओट्स की जो सर्विंग होती है वो 40 ग्राम सर्विंग होती है वन मील के लिए। और इसमें जो है चलिए हम इसको जो है वो 100 ग्राम से कंपेयर करेंगे कि 100 ग्राम अब अगर आप पूरे दिन में लेते हैं ओट्स और 100 ग्राम अगर आप पतंजलि का ओट्स लेते हैं, क्विकर का ओट्स लेते हैं, तो क्या क्या डिफरेंस आपको मिलेगा न्यूट्रिशन लेवल में, ठीक है। तो अगर आप 100 ग्राम जो है वो क्विकर का ओट्स लेते हैं तो आपको जो Protein है वो इलेवन पॉइंट एट मिलेगा और जो कैलोरीज़ है वो फोर ज़ीरो सेवन मिलेंगी और जो टोटल फैट है वो है नाइन पॉइंट फाइव और जो कार्बोहाइड्रेट्स है वो 68.5 ठीक है। तो ये इसकी 100 ग्राम सर्विंग पे है Quaker oats. और पतंजलि की ओट्स की बात करें तो हम कैलोरीज आपने देखा उसमें, इसमें ज़्यादा है कैलोरीज, और इसमें जो Protein है वो भी ज़्यादा है 12.1 ग्राम अगर आप 100 ग्राम ओट्स खाते हैं एक दिन में तो। कार्बोहाइड्रेट्स जो है वो भी इसमें कम है 66.9। तो आपने देखा कितना फ़र्क पड़ता है, ज़्यादा फ़र्क नहीं है, लेकिन जो जिनको नॉलेज है जिम की, जो अपनी बॉडी को फिट रखते हैं, उनके लिए एक एक ग्राम भी जो है वो काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है। तो आई होप आपको इससे जो पूरा अंदाज़ा लग गया होगा कि अगर आप फिट लाइफस्टाइल में तो आपको मैं बोलूँगा कि जो आप patanjali oats है इसकी तरफ जा सकते हैं, क्योंकि इसका नाइन्टी रुपीज़ में आपको जो है वो 500 ग्राम्स का जो है वो पैक मिलता है। और इसका जो Quaker oats है ये सेवेंटी सेवन रुपीज़ का जो है वो 400 ग्राम्स मिलता है। तो प्राइस की बात का आ, कुछ मैटर नहीं करता, लेकिन जो न्यूट्रिशन लेवल है वो बहुत ही ज़्यादा मैटर करते हैं। तो न्यूट्रिशन लेवल आपने देखा दोनों में, तो पतंजलि का जो न्यूट्रिशन लेवल है ऑल ओवर, जो Carbs जो हमें कम खाने होते हैं वो इसमें कम है, इसमें ज़्यादा है। Protein भी इसमें कम है, इसमें Protein भी ज़्यादा है। तो सोडियम की बात करें, अगर सोडियम इसमें 5.3 है, अगर आप 100 ग्राम ओट्स लेते हैं, सोडियम भी हमें कंट्रोल करना होता है, तो इसमें जो सोडियम है वो है 9.5, इसमें सोडियम था 5.3 और इसमें सोडियम है 9.5 100 ग्राम। तो कितना डिफरेंस है न्यूट्रिशन लेवल के लिए। तो आई होप आपको इस वीडियो से जानकारी मिल गई होगी। अगर आप फिट लाइफस्टाइल में हैं तो आपके लिए कौन से ओट्स जो है वो बेस्ट रहेंगे फॉर आपकी जो बॉडी वेट है उसको मेंटेन करने के लिए और आपका जो मसल है उसको मेंटेन करने के लिए। तो जो बॉडी बिल्डिंग करते हैं, जो जिम जाते हैं, उनके लिए Protein जो है वो हमेशा हाई रखना चाहिए उनको, उनकी मील में हाई होता है, और जो Carbs होते हैं वो कम होते हैं। तो इसमें Carbs भी कम है, इसमें जो Protein है वो भी ज़्यादा है, सोडियम भी कम है इसमें, इसमें सोडियम भी ज़्यादा है और इसमें Protein कम है और कार्बोहाइड्रेट्स इसमें ज़्यादा है। तो आई होप आपको जो है पूरा आइडिया होगा कि कौन सा जो ओट्स है वो अच्छा रहेगा आपके लिए। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत ही शुक्रिया, आगे भी ऐसे मिलते रहेंगे और भी वीडियोस में। तो वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।